नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। Hindi Sahitya Warta में दोस्तों आज का हमारा विषय है समास। तो इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे समास का अर्थ और उसके भेद। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि समास क्या होते हैं। समास से अभिप्राय है संक्षेप या संक्षिप्त, या यूं कहें कि दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए जो सार्थक शब्द हैं वही क्या कहलाते हैं, वही समास कहलाते हैं। कहने का अभिप्राय क्या है, देखिए, मान लीजिए हमारे पास शब्द है राजकुमार। तो राजकुमार एक शब्द है, ये दो तीन शब्दों से मिलकर क्या है, बना हुआ है, सार्थक शब्द है। तो इसलिए ये क्या है, ये एक समास है, या इसको कहा जा सकता है एक समासिक पद। तो ये हो गया दोस्तों समास कि मतलब जब दो तीन शब्द हमारे पास हैं, हमने क्या किया, उन तीन शब्दों को बोलने के बजाय हमने एक ही शब्द बोल दिया उसमें राजकुमार, राजा का कुमार न बोलते हुए। तो ठीक है, यही संक्षिप्तीकरण क्या कहलाता है, समास कहलाता है। मतलब अलग अलग पदों को जोड़ करके एक सार्थक जो शब्द बना है वही क्या है, वही समास है। क्लियर है? तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि समास विग्रह क्या होता है। ये कहता है कि समस्त पद के सभी पदों का विग्रह करने की प्रक्रिया को समास विग्रह कहा जाता है। देखिए जैसे नीचे लिखा है राजकुमार, एक बार फिर से कहने का अभिप्राय क्या है, कहने का मतलब यह है कि जो ये राजकुमार है इसको क्या कहा जाता है, ये जो पूरा शब्द है इसको कहते हैं समस्त। समस्त का मतलब पूरा, पद का मतलब शब्द। ये जो पूरा शब्द है इसके सभी पदों का विग्रह करने की प्रक्रिया, मतलब इसके अंतर्गत जितने भी और जो पद हैं, जो शब्द हैं, मतलब जैसे राजकुमार में राजा और का कुमार, ये तीन है ना, तो इन तीनों को क्या बोल रहे हैं ये कि विग्रह, विग्रह करने मतलब इनको अलग करने की प्रक्रिया को ही क्या कहा जाता है, समास विग्रह कहा जाता है। क्लियर है दोस्तों? सबसे पहले आएगा हमारे पास एक समस्त पद, उसका अगर हम करेंगे विग्रह तब हमारे पास क्या आ जाएंगे, बहुत सारे पद और आ जाएंगे। जैसे राजकुमार का विग्रह करने पर हमें आ रहा है राजा का, ये का क्या है, अन्य पद आ गया हमारे पास, ठीक है, और कुमार। तो ये है समास का विग्रह कि समास का विग्रह कैसे होता है। क्लियर है दोस्तों? अब जब हम समास का विग्रह करते हैं, देखिए उस वक्त क्या होता है, जैसे हम राजकुमार का विग्रह कर रहे हैं तो राजा का कुमार, तो ये कहता है कि विग्रह करने पर कई बार क्या आ जाती हैं, विभक्तियां आ जाती हैं, कई बार पूरा का पूरा शब्द जो है वो चेंज हो जाता है। विभक्तियां मतलब जैसे कारक की विभक्ति, ठीक है, तो जैसे कर्ता ने, कर्म को, ये ने, को, से, के, द्वारा, इस तरीके के शब्द जब बीच में आते हैं, जैसे आप पढ़ेंगे गगनचुंबी, आसमान को चूमने वाला। तो इसमें देखिए कितने सारे और पद आ गए। तो ये क्या है कि ये कब आते हैं, विग्रह करने के बाद इस तरीके के पद हमारे सामने आ जाते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो ये तो हो गया समास का अर्थ और उसका विग्रह। क्लियर है? चलिए अब हम देख लेते हैं कि समास के कितने भेद होते हैं। अगर हम समास के भेदों की बात करें तो इसके मुख्यतः छह भेद माने जाते हैं। तो ये कौन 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 से हैं देखिए, सबसे पहले आता है अव्ययी भाव समास, उसके बाद तत्पुरुष समास, फिर कर्मधारय, फिर द्विगु समास, फिर द्वंद्व और फिर बहुव्रीहि। ये छह समास हैं। लेकिन कुछ एक विद्वान ये कहते हैं कि इसके चार ही हैं। जैसे हिंदी का पाणिनि जिन्हें जैसे कामता प्रसाद गुरु को कहा जाता है, वो क्या कहते हैं कि जो समास हैं वो कितने हैं, वो चार ही हैं। तो वो चार कौन कौन से हैं? वो सिर्फ अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष, द्वंद्व समास और बहुव्रीहि समास, इन चार समासों को ही वो मानते हैं कि ये चार समास हैं। और जो दो अन्य हैं कौन कौन से, इसमें बचते हैं हमारे कर्मधारय और द्विगु, इनको वो इन्हीं चारों के अंतर्गत या इनमें समाहित मानते हैं। लेकिन हम इन छह भेदों को ही हिंदी में मानते हैं जो सर्वमान्य हैं कि हिंदी भाषा में कितने समास हैं, छह हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं अव्ययी भाव समास को। अगर हम बात करें अव्ययी भाव समास की, तो ये कहते हैं कि जिस समस्त पद का प्रथम पद प्रधान हो उसे अव्ययी भाव समास कहा जाता है। अब देखिए ये प्रथम पद क्या है। मान लीजिए हमारे पास एक शब्द है पूरा का पूरा, जैसे हमारे पास शब्द है विद्यालय, तो ये दो पदों के योग से बना है ना, ठीक है। तो दो पद कौन से हैं, विद्या और आलय। क्लियर है? तो ये कहता है कि ऐसे जो शब्द जिनका पहला पद प्रधान हो, मतलब जिसमें ज्यादा तवज्जो किसको दी जाए, प्रथम पद को, जैसे विद्या है, ठीक है, उसको हम पहला पद कहते हैं, ठीक है, क्लियर है। तो उसी को कहा जाता है प्रथम पद और द्वितीय या उत्तम पद जो बाद का है, बाद का, ठीक है। जैसे आल्य है ना, तो वो क्या है, दूसरा पद है, प्रथम पद क्या है, विद्या है। तो जिस समस्त पद में क्या हो, पहला पद प्रधान हो, उसे क्या कहा जाता है, अव्ययी भाव समास कहा जाता है। देखिए इसकी पहचान क्या है, अगर इस तरीके से याद ना रहे कि कौन सा पद प्रधान है कौन सा जो है नहीं है, है ना, अगर ऐसा हमें पता ना हो तो हम क्या कर सकते हैं, सीधा सा अव्ययी भाव की पहचान हम देखेंगे। ये कह रहा है कि यदि शब्द के पूर्व आ, अनु, यथा, हर, भर, प्रति इत्यादि शब्द आए तो उस समस्त पद में अव्ययी भाव समास होता है। देखिए हमने सिर्फ करना क्या है, सिंपली हमने ये शब्द याद रखने हैं कि जिन शब्दों से पूर्व या जिस समस्त पद में पहले क्या लगा हो, आ, अनु, यथा, हर, भर इत्यादि इस तरीके के शब्द लगे हों तो उसमें क्या हो जाएगा, उसमें अव्ययी भाव समास हो जाएगा। जैसे इसमें देखिए प्रतिकूल, तो प्रतिकूल, तो कूल में पहले क्या लगा है, प्रति, ठीक है ना, तो ये क्या समास है, अव्ययी भाव समास। जैसे अनुकूल, तो अनुकूल भी हमने पढ़ा कि जिस शब्द में पहले लगा होगा।
आजीवन, आजीवन, तो इसमें आ लगा है। देखिए यथा स्थान, तो यथा स्थान में भी क्या लगा है, यथा पहले लगा है। तो मतलब हमने अव्ययीभाव समास को पहचानने के लिए और कुछ नहीं करना है, हमने सिर्फ इतना ही देखना है कि इसमें जो जो पहचान के शब्द हैं उनमें से कोई है, अगर है तो उसमें कौन सा समास होगा, अव्ययीभाव समास होगा। बहुत ही सिंपल है ये समास, इसको समझना बस आपने इनको, इसकी पहचान को अगर याद कर लिया तो आप कभी भी किसी भी एग्जाम में इसको अच्छे से कर सकते हैं और हमेशा समास को परीक्षाओं में पूछा जाता है। क्लियर है दोस्तों कि अव्ययीभाव समास किसे कहते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं तत्पुरुष समास। दोस्तों अगर हम बात करें तत्पुरुष समास की तो इसको समझने के लिए हमें सबसे पहले समझने पड़ेंगे कारक और उनकी विभक्तियां, जो कारक चिन्ह हैं। क्लियर है? तो यहां पर मैंने आपकी सुविधा के लिए कारक चिन्ह साथ में लिख दिए हैं। देखिए, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से जुदाई संबंध का के की अधिकरण में पर संबोधन हे अरे। तो ये आठ कारक हैं। कई बार इस तरीके से भी पूछ लिया जाता है कि कारक के कितने भेद हैं, तो ये आठ हैं। क्लियर है दोस्तों? अब हम देख लेते हैं कि तत्पुरुष समास में ये कैसे अप्लाई होते हैं। तत्पुरुष समास ये कहता है कि जिस समस्त पद में पहले क्या होता था, पहले अव्ययीभाव समास में कहा जाता है कि पहला पद जो है उसमें प्रधान होता है, लेकिन इसमें क्या है, उत्तर पद प्रधान हो। उत्तर मतलब जो दूसरा पद बाद का, जैसे मैंने बताया था राजकुमार का उदाहरण दिया था कि कुमार उसमें बाद का है, ठीक है ना, दूसरा पद है, उत्तर पद है, वो प्रधान हो और दोनों पदों के बीच का कारक चिन्ह लुप्त हो जाता है, वही तत्पुरुष समास है। देखिए ये बीच का कारक चिन्ह लुप्त हो जाने का क्या मतलब है। जैसे हमने बात की थी पहले, जैसे राजकुमार शब्द से ही मैं आपको समझाता हूं कि उसके बीच में कारक चिन्ह, तो कारक चिन्ह देखिए कौन से हैं जो हमारे सामने हैं, ने, को, से, के द्वारा, के लिए, से जुदाई, का, के, की, मैं, पर। तो ये क्या है, ये कारक चिन्ह है। ये कह रहा है कि ऐसा कोई शब्द है, ऐसा कोई पद है या होता है जिसमें क्या है, बीच, जब हम उसका विग्रह करेंगे तो बीच की कारक की जो विभक्ति है, जो कारक के चिन्ह हैं, वो क्या हो जाते हैं, वो लुप्त हो जाते हैं जब हम उस शब्द को देखते हैं, मतलब उसमें वो नहीं होते हैं। जैसे राजकुमार है ना, तो इसमें का नहीं है, तो वो का कौन सी है, का उसमें क्या है, विभक्ति लगी है। क्लियर है दोस्तों? तो वो क्या है, जहां पर भी कारक की चिन्ह हमें बीच में लुप्त नजर आते हैं या जब हम उनका विग्रह करेंगे तब हमें वो मिलेंगे कि नहीं, राजकुमार है तो राजा का का हमें क्या मिला, मिल रहा है ना एक तरीके से, लेकिन जब हम राजकुमार देख रहे हैं तब वो लुप्त है। क्लियर है? तो उनको क्या कहा जाता है, ऐसे शब्दों को या ऐसे पदों को क्या कहा जाता है, तत्पुरुष समास कहा जाता है। ठीक है, देखिए इसके कितने भेद किए हैं आगे, छह भेद किए हैं। तो इन छह भेदों को याद करने के लिए ही कारक चिन्ह जरूरी हैं याद होना, ठीक है। देखिए कर्म तत्पुरुष, देखिए छह भेद कौन कौन से इसमें, जो कारक हमारे आठ हैं, इनमें हम क्या करते हैं कि जो पहला कारक है, कर्ता कारक और संबोधन, ये दो कारक, पहला और आठवां, इन दोनों को हम छोड़ देते हैं। इसके बीच में जो छह कारक आते हैं उनको हम किस में मानते हैं, तत्पुरुष समास में मानते हैं। और यही तत्पुरुष समास के छह भेद हैं। पहला है देखिए कर्म तत्पुरुष समास, दूसरा है करण तत्पुरुष समास, संप्रदान तत्पुरुष समास, अपादान तत्पुरुष समास, संबंध तत्पुरुष समास और अधिकरण तत्पुरुष समास। तो ये छह समास हैं, इनको अन्य नाम से भी जाना जाता है, जैसे कर्म तत्पुरुष समास, देखिए कौन सा है कारक में, ये कौन से नंबर पर है, दूसरे, तो इसके इसको कहते हैं द्वितीय तत्पुरुष समास। तो ऐसे इनको याद करते जाएंगे आप, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम और षष्ठी या छठवां जो तत्पुरुष समास है, ठीक है। तो इस तरीके से भी इनको पूछा जाता है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठवां, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों तत्पुरुष समास के भेद। चलिए अब हम इनको विस्तार से देख लेते हैं कि कर्म तत्पुरुष क्या होता है, करण क्या होता है और संप्रदान, मतलब इस तरीके से हम इनको देखते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं हम कर्म तत्पुरुष समास। अगर हम कर्म तत्पुरुष समास की बात करें तो देखिए इसमें क्या बोलता है ये कि जिस समस्त पद में कर्म कारक की विभक्ति को का लोप हो जाता है उसे कर्म तत्पुरुष समास कहा जाता है। देखिए जैसे मैंने आपको अभी पीछे अपनी स्लाइड्स में क्या दिखाया कि उसमें क्या था, एक तरफ हमने कारक की विभक्तियां लिखी थी, तो अब कर्म कारक की विभक्ति हमें याद होनी चाहिए कि कर्म कारक में कौन सी विभक्ति लगती है, का, कर्ता ने कर्म को, सॉरी कौन सी लगती है इसमें, को। ये कहता है कि जब भी हमारे पास कोई ऐसा शब्द आएगा जिसमें को की विभक्ति क्या हो, लुप्त हो, उसे क्या कहा जाता है, कर्म तत्पुरुष समास कहा जाता है। जैसे शब्द देखिए पितृहंता, पितृहंता का मतलब है पिता को मारने वाला, तो इसका विग्रह किया हमने पिता को मारने वाला, तो बीच में कौन सी विभक्ति आ रही है, को आ रही है, क्लियर है ना। तो ये को किसके अंतर्गत आती है, ये आती है कर्म के अंतर्गत। मान लीजिए हमें पूछा गया है एग्जाम में पितृहंता में कौन सा समास है, अगर हमारे पास होगा तत्पुरुष समास और कर्म तत्पुरुष समास, अव्ययी भाव समास, द्वंद्व समास, तो हमारा हमारा जवाब क्या होना चाहिए, हमारा जवाब होना चाहिए कर्म तत्पुरुष समास। वैसे तो तत्पुरुष समास होगा, लेकिन अगर हमें स्पेसिफाई किया गया है कि नहीं इसमें कर्म तत्पुरुष है, तो तब क्या होगा कि कर्म तत्पुरुष की ओर ही हमें जाना पड़ेगा। क्लियर है दोस्तों? तो ये है कर्म तत्पुरुष जिसमें को की विभक्ति का क्या हो जाता है, लोप हो जाता है। जैसे दूसरा उदाहरण देखिए, गगनचुंबी, गगन हुआ आसमान और बीच में आ गया को, मतलब चुंबी का मतलब चूमने वाला, आसमान को चूमने वाला, तो को यहां पर भी आ गया। तो इसके आधार पर हम क्या कहेंगे कि ये भी कौन सा समास है, इसमें कर्म तत्पुरुष समास है।
क्लियर है दोस्तों? चलिए अब हम आगे चलते हैं, देखते हैं दूसरा क्या है, करण तत्पुरुष समास। क्लियर है दोस्तों? तो करण तत्पुरुष समास में देखिए क्या होता है। अब इसमें कौन सी विभक्ति है, तो करण की विभक्ति हमने याद रखनी है, बहुत सिंपल है ये। अगर आपको कारक चिन्ह याद हो गए तो करण कर्म से लेकर के जितनी भी तत्पुरुष समास के भेद हैं वो बहुत ही इजीली हमें याद हो जाएंगे। क्लियर है? देखिए करण में कौन आता है, से, के द्वारा, मतलब यही जो बीच में शब्द आएंगे यही कारक चिन्ह लगेंगे और हम उसको इजीली पहचान पाएंगे। जैसे उदाहरण देखिए, पद दलित, पद हुआ पांव और दलित हुआ रौंदा हुआ, मतलब पैरों से जिसको कुचला गया हो, तो देखो से या पैरों के द्वारा, से और के द्वारा का मतलब एक ही आ रहा है ना यहाँ पर, तो मतलब पैरों से कुचला हुआ पद दलित। तो इस तरीके से समास जब हम करेंगे तो हमें सबसे जरूरी क्या है कि हमें पदों का विग्रह करना भी आना चाहिए कि हम उसका विग्रह किस तरीके से कर रहे हैं। क्लियर है दोस्तों? तो पद दलित का मतलब हुआ पैरों से कुचला हुआ। दूसरा है जैसे रेखांकित, रेखा से अंकित, तो यहां पर देखिए से आ रहा है बीच में, भयाकुल, भय से आकुल, एक तरीके से परेशान है वो भय से, है ना। क्लियर है? तो ये हो गया करण तत्पुरुष समास कि जिसमें क्या आए बीच में, से आए, उसे क्या कहा जाता है, करण तत्पुरुष समास। क्लियर है दोस्तों? अब हम देख लेते हैं आगे, अगला जो इसका भेद है वो है संप्रदान तत्पुरुष समास। अब देखिए संप्रदान की कारक की विभक्ति कौन सी है, के लिए, तो इसमें के लिए का लोप हो जाता है। जैसे कहा जाता है प्रयोगशाला, तो इसका विग्रह करेंगे तो प्रयोग के लिए शाला, बहुत ही सिंपल है ये, इसको सिर्फ हमने विग्रहित करना है। उसके बाद जो अन्य जो शब्द मिल रहे हैं जैसे के, का, के इत्यादि, ऐसे जो शब्द आ रहे हैं वही क्या है, वही कारक की विभक्तियां हैं। क्लियर है? तो प्रयोग के लिए शाला। देखिए दूसरा है देशभक्ति, देश के लिए भक्ति, तो यहां पर भी बीच में क्या आ रहा है, के लिए आ रहा है। तो इस प्रकार हम कहेंगे कि इसमें संप्रदान तत्पुरुष समास है। क्लियर है? अब अगला है देखिए अपादान तत्पुरुष समास। तो अपादान और करण दोनों सेम सेम चीजें हैं, लेकिन करण में से के द्वारा, ठीक है, लेकिन यहां पर से जुदाई वाला कि अलग हो रहा है। जैसे पेड़ से पत्ते गिर रहे हैं, कई बार एग्जाम में यह भी पूछा जाता है कि इसमें कौन सा कारक है, तो पेड़ से गिर रहा है ना, वो पेड़ से क्या हो रही है, उसकी जुदाई हो रही है, तो ठीक वैसा ही ये से है अपादान तत्पुरुष समास में। देखिए तो ये ये क्या कहता है कि जिसमें से का लोप हो जाता है, जैसे देश निकाला, तो देश से उसको निकाला गया, ठीक है, देश के द्वारा नहीं निकाला गया, है ना। अगर के द्वारा होता तो क्या हो जाना था, इसमें करण हो जाना था, लेकिन देश से उसकी क्या हो रही है, एक तरीके से जुदाई हो रही है, वो अलग हो रहा है, अलगाव हो रहा है उसका, तो इसको क्या कहा जाता है, इसी को कहा जाता है अपादान तत्पुरुष समास। देखिए धनहीन, अगर यहां पर होता धनवान, ठीक है, तब क्या हो जाना था, तब हो जाना था करण, कि धन से वो क्या है, बहुत परिपूर्ण है, उसके पास धन है। यहां पर है धनहीन, धन उसके पास नहीं है, मतलब उससे दूर है, अलग है, तो इसलिए इसमें क्या है, अपादान तत्पुरुष समास है। अगला है रोग मुक्त। जैसे रोग था, अगर रोग ग्रसित होगा तब क्या हो जाएगा, तो रोग उसके पास है, रोग मुक्त, रोग चला गया, दैट्स it. Clear है। चलिए अब हम पढ़ते हैं संबंध तत्पुरुष समास, जो अगला भेद है इसका। देखिए संबंध तत्पुरुष समास में देखिए क्या होता है कि संबंध की कौन कौन सी विभक्तियां हैं, का के की, तो ये है, इन्हीं का उसमें क्या हो जाएगा, लोप हो जाएगा। जैसे राजा आज्ञा, राजा की आज्ञा, तो इसमें क्या हो रहा है, की का लोप हो रहा है, ठीक है। दूसरा है विद्यालय, तो इसमें का का लोप हो रहा है, विद्या का आलय। नियम अनुसार, नियम के अनुसार, तो यहां पर के का लोप है। राजपुत्र, राजा का पुत्र, मतलब बहुत सिंपल है ये संबंध, जहां पर भी का के की क्या आए, विग्रह करने पर आए, वही क्या है, तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष समास है, ठीक है। अगला है देखिए अधिकरण तत्पुरुष समास, जो तत्पुरुष समास का अंतिम रूप है, ठीक है, या अंतिम भेद है। इसमें बोलता है ये कि अधिकरण की जो विभक्तियां हैं कौन कौन सी हैं, में और पर, तो इनका लोप हो जाएगा। जैसे देखिए आनंद मंगल, मग्न, सॉरी आनंद मग्न, आनंद में मग्न है, तो यहां पर देखिए बीच में मैं आ रहा है, ठीक है। लोकप्रिय, जो लोगों में प्रिय हो, ठीक है, लोगों में प्रिय, लोकप्रिय या लोक में प्रिय, ठीक है। पुरुषोत्तम, पुरुषों में उत्तम, क्लियर है। आप बीती, अपने आप पर जो बात बीती हो उसे क्या कहते हैं, आप बीती। तो यहां पर देखिए मैं और पर, ये दो विभक्ति चिन्ह आ रहे हैं बीच में कारक के, है ना, तो इसको हम क्या कहेंगे, अधिकरण तत्पुरुष समास। तो ये हो गए तत्पुरुष समास के छह भेद। अब हम देख लेते हैं अगला कर्मधारय समास। तो देखिए दोस्तों कर्मधारय समास में क्या होता है, ये कहता है कि जिस समस्त पद का उत्तर पद प्रधान हो। देखिए हमने पहले भी पढ़ा था, जो तत्पुरुष समास हमने पढ़ा उसमें भी उत्तर पद प्रधान है, लेकिन इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। इसीलिए जो कामता प्रसाद गुरु हैं वो कहते हैं कि जो ये कर्मधारय समास है ये इसी के अंतर्गत आता है, किसके, तत्पुरुष समास के। लेकिन अन्य जो विद्वान हैं आज के समय के, वो क्या कह रहे हैं कि ये थोड़ा सा अलग है, इसलिए इसको अलग स्थान रखते हैं, अलग जगह रखते हैं। तो कर्मधारय समास में उत्तर पद प्रधान है और दोनों पदों के बीच विशेष्य और विशेषण का संबंध हो। देखिए अब विशेष्य विशेषण मतलब एक चीज है, जैसे कोई व्यक्ति है उसकी विशेषता, मान लीजिए एक व्यक्ति है वो काला है, तो काला उसकी विशेषता है और वो खुद जो व्यक्ति है वो क्या है, विशेष्य है। इस तरीके का जो संबंध है उसे क्या कहा जाता है, कर्मधारय संबंध, तत्पुरुष, सॉरी हाँ कर्मधारय समास कहा जाता है।
क्लियर है? तो देखिए इसकी पहचान क्या है। अगर आपको इस तरीके से याद नहीं रहता है कि विशेष्य विशेषण क्या होता है, तो आप इसको इस तरीके से भी याद रख सकते हैं कि जब आप उसका विग्रह करने जाएंगे तो आपको क्या मिलेगा, है जो और केसमान, ऐसे शब्द आपको प्राप्त होंगे विग्रह करने पर। देखिए जैसे आए आता है शब्द मृग नयनी, मतलब मृग के समान नैनों वाली। तो देखिए विग्रह करने पर क्या आ रहा है, केसमान। तो इसलिए हम क्या कहेंगे कि उसकी विशेषता है ये। कैसी विशेषता है, हिरण की तरह आंखों वाली है वो, है ना। तो इसलिए उसका इसमें क्या होगा, समास कर्मधारय समास होगा। क्लियर है? देखिए दूसरा जैसे महादेव, देव तो है लेकिन क्या है वो, महान है, महानता है उसकी, क्या है, विशेषता है। तो इसलिए इसमें क्या हो जाएगा, कर्मधारय समास हो जाएगा। परम आनंद, आनंद तो है लेकिन कैसा है, परम है, मतलब आनंद की पराकाष्ठा है, तो उसको क्या कहते हैं, परम आनंद। है जो आ रहा है ना, परम है जो आनंद, महान है जो देव, एक में है जो और एक में केसमान, मतलब ये दो शब्द जहां पर भी आएंगे उसमें कौन सा समास होगा, कर्मधारय समास होगा। तो फिलहाल हम आज तीन समासों तक पढ़ेंगे, आगे के तीन हम पढ़ेंगे अगली वीडियो में। और आज के लिए फिलहाल इतना ही। आप यूं ही बने रहिए हमारे साथ, फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और स्फूर्ति के साथ। जय हिंद।